हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में परमाणु सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक परमाणु पागल है। Kick me please. Sanjay Gupta पेश करते हैं परमाणु पागल है। परमाणु दिल्ली की वह आंख जिससे दिल्ली में न जुर्म बच सकता है और न मुसीबत में फंसे लोग। परमाणु रूपी ये आंख जहां दिल्ली में घटने वाले अपराध को भी तुरंत देख लेती है, वह वही उस इंसान को भी देख लेती है जिसे मदद की सख्त ज़रूरत होती है। परमाणु उसके लिए भगवान बनकर आया था और ये बात उस शख्स के चेहरे से नहीं, शब्दों से भी साफ झलक रही थी। बहुत बहुत धन्यवाद परमाणु, अगर तुम सही समय पर मुझे बचाने ना पहुंचते तो मैं सीधा मौत के मुंह में चला गया होता। लेकिन तुम उस मोबाइल टावर पर चढ़े किस लिए थे? रिपेयरिंग के लिए। मैं एसआर मोबाइल कंपनी में मैकेनिक हूँ। उस टावर पर लगे डिकोडर में कोई खराबी आ गई थी, उसी की रिपेयरिंग करने में ऊपर चढ़ा हुआ था। अचानक हाथ फिसल गया और मैं नीचे गिरने लगा। तुमने मेरी जान बचाकर मुझ पर एहसान किया है परमाणु। तुम्हारी जान बचाकर मैंने तुम पर कोई एहसान नहीं किया है दोस्त, ये तो मेरा फ़र्ज़ था। ओह, बोलते बोलते परमाणु अचानक बुरी तरह चौंका और परमाणु के इस तरह चौंकने का अर्थ था किसी मुसीबत ज़दा को उसकी ज़रूरत थी। और इस बार मुसीबत ज़दा एक दो नहीं बल्कि पूरी दिल्ली थी, क्योंकि दिल्ली के आकाश को चीरती हुई एक भयानक मुसीबत दिल्ली की तरफ बढ़ रही थी। ओह, आकाश से तेज़ी से पृथ्वी की तरफ बढ़ता हुआ बड़ा धातु का टुकड़ा ज़रूर किसी स्काई लैब से टूट कर गिरा है। अक्सर इस स्काई लैब का वह टुकड़ा ज़मीन पर पहुंचने में सफल हो गया तो सारी दिल्ली को तबाह कर देगा, इसलिए मुझे उसे ऊपर ही पकड़ना होगा। ओह, परमाणु विकिरणें इसमें से निकलकर वातावरण में फैल रही हैं, जो दिल्ली वासियों के लिए अत्यंत घातक सिद्ध हो सकती हैं। खैर, इन विकिरणों को तो कभी कुछ किया जाएगा, लेकिन फ़िलहाल मुझे इस टुकड़े के बारे में सोचना है, जो जितनी देर इस वातावरण में रहेगा उतना ही ज़्यादा नुकसान करेगा। इसलिए मुझे इसे पृथ्वी से दूर अंतरिक्ष में छोड़कर आना होगा। उफ, मेरा सिर न जाने अचानक क्यों चकराने लगा है, लेकिन अभी मेरे पास आराम करने का समय नहीं है, क्योंकि अभी मैंने देखना है दिल्ली के वातावरण में फैले उस रेडिएशन को, जिसे मैं अपनी ऐसी हालत में ख़त्म तो नहीं कर सकता, लेकिन ऐसा इंतज़ाम ज़रूर कर सकता हूँ कि रेडिएशन दिल्ली वासियों को अधिक नुकसान न पहुँचा सके। और इस हालत में ऐसा इंतज़ाम करने के लिए मुझे विनय बनकर शिप्रा की सहायता लेनी होगी, क्योंकि इस समय मुझे वही इस काम को करने के लिए एकदम उपयुक्त लग रही है, जो पुलिस के लिए वीडियो फिल्म बनाती बनाती प्रसिद्ध न्यूज़पेपर क्राइम कवरेज की रिपोर्टर बन गई है। विनय, तुम आज तुम मेरे पास चल कर आए हो? मुझे एक बहुत ज़रूरी खबर देनी है शिप्रा। अभी कुछ देर पहले परमाणु ने मेरे पास आकर मुझे बताया था कि उसने दिल्ली को एक बेहद खतरनाक स्काई लैब के टुकड़े से बचाया है, जिसका रेडिएशन अभी भी वातावरण में मौजूद है। दिल्ली वालों को उस रेडिएशन से नुकसान न पहुंचे, इसलिए तुम्हें यह खबर तुरंत ही प्रशासन तक पहुंचानी होगी, ताकि वे दिल्ली के वातावरण में फैले रेडिएशन को ख़त्म करने का कोई उपाय कर सकें।
ये तो सच में बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है। तुम इसे मेरे ज़रिए ही प्रशासन तक पहुंचाना क्यों चाहते हो? तुम खुद भी तो ये काम कर सकते थे। फ़िलहाल मेरी हालत ऐसी नहीं है कि मैं खुद इस काम को कर सकूँ, इसलिए प्लीज़ सोचने विचारने में समय ख़राब मत करो और जो मैंने कहा है वह काम करो। ठीक है, शिप्रा मेरा काम कर देगी। अब मैं घर जाकर आराम करके अपनी हालत में सुधार कर सकता हूँ। शिप्रा उस सनसनीखेज खबर को अपने तरीके से प्रशासन तक पहुँचाना चाहती थी। अखबार का शांत संस्करण छपने के लिए एकदम तैयार है। कुछ ही घंटों में ये दिल्ली वालों के हाथ में होगा, इसलिए अगर मैं परमाणु द्वारा विनय को दी गई न्यूज़ को छाप दूँ तो प्रशासन तो सतर्क हो गई, साथ ही मेरे नाम की भी धूम मच जाएगी। मैं ऐसे ही करती हूँ। जल्दी। दिल्ली के वातावरण में परमाणु रेडिएशन मौजूद है, शायद ठीक वैसे ही जैसे हिरोशिमा और नागासाकी के वातावरण में मौजूद है। ये तो बहुत ही खतरनाक बात है। इससे बचने का एक ही उपाय है, दिल्ली छोड़कर जाना। ठीक कहा, जब तक हालात ठीक नहीं हो जाते तब तक दिल्ली से बाहर रहने में ही भलाई है। जिसने सुना वह दिल्ली छोड़कर भागने के लिए तैयार हो गया। ये सब क्या है प्रोफेसर अग्रवाल? क्या सचमुच दिल्ली के वातावरण में रेडिएशन जैसी मुसीबत मौजूद है? बकवास। क्राइम कवरेज में छपी ये न्यूज़ एकदम बकवास है सर, क्योंकि ना तो पिछले कई दिनों से हमने आकाश से किसी स्काई लैब के टुकड़े को नीचे गिरते देखा है और ना ही दिल्ली के वातावरण में किसी प्रकार का कोई रेडिएशन मौजूद है। हमने सब कुछ अच्छी तरह चेक कर लिया है सर। सरासर झूठी खबर छपी हुई है इस अखबार में। अगर ऐसा है तो इस अखबार को आतंक फैलाने वाली खबर छापने का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। खामियाजा अखबार को नहीं, इस अखबार को छापने वाली रिपोर्टर को भुगतना पड़ेगा, जिसका नाम है शिप्रा। हमारे अखबार को ऐसी रिपोर्टर की कोई ज़रूरत नहीं जो खबरों की सच्चाई की पुष्टि किए बिना उसे छापने भेज देती है। लेकिन सर, मैं कुछ मैं कुछ सुनना नहीं चाहता। Get out. उस बेइज्जती ने शिप्रा के दिलो दिमाग में हलचल मचा दी। उफ, भारत के प्रसिद्ध वैज्ञानिकों ने मेरी न्यूज़ को झूठा साबित किया है। इसका मतलब साफ है कि विनय ने मुझसे जो कुछ कहा वह झूठ कहा। मेरे मेरी मजाकों का ऐसा बदला लिया विनय ने, मेरे सारे कैरियर को चौपट कर दिया, मुझे कहीं भी मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा। अब मैं नहीं जीऊँगी। मेरे ख्याल से उस इमारत की छत पर जो खड़ी है वह शिप्रा ही है, लेकिन वह वहाँ छत पर एकदम मुंडेर के पास खड़ी क्या कर रही है? ओह नो! अचानक विनय का मस्तिष्क सनसना उठा। उधर शिप्रा, यहाँ से कूदकर मैं अपनी जान दे दूंगी। अपनी जान देने पर पूरी तरह उतारू थी शिप्रा, लेकिन ऐसा करने में वह सफल नहीं होने वाली थी क्योंकि परमाणु से बचाने के लिए उड़ान भर चुका था। लेकिन आगे बढ़ते परमाणु को मानो पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट लगा और ऐसा हुआ था सामने मौजूद उस दृश्य को देखकर जो कल्पनाओं की सीमा से परे था। ओ नहीं, वह इमारत एकाएक विशाल मशीनी डायनासोरस में बदल रही है जिसने शिप्रा को निगल लिया है। मुझे शिप्रा को बचाना होगा और उसके लिए मुझे उस मशीनी डायनासोरस के विशाल मुंह में जाना होगा। वह रही शिप्रा, मुझे तुरंत ही उस तक पहुंचना है। उह, धड़ाक धड़ाक। आह, इसके शरीर के अंदर के अंग मेरा रास्ता रोककर मुझे शिप्रा तक पहुंचने नहीं दे रहे हैं। मुझे इन्हें तोड़ना होगा, वरना मैं समय रहते शिप्रा तक नहीं पहुंच पाऊंगा। उन मशीनी अंगों को तोड़ने वाली परमाणु की मेहनत को रंग लाना ही था, लेकिन उसमें समय लगना था और ये बात परमाणु अच्छी तरह समझ रहा था। इन मशीनी अंगों की संख्या बहुत ज़्यादा है, इसलिए इन सभी को तोड़कर शिप्रा तक पहुंचने का रास्ता बनाना इतना आसान नहीं है, जबकि मेरे पास समय बहुत ही कम है, इसलिए शिप्रा तक पहुंचने के लिए मुझे ये रास्ता अपनाना होगा। अब परमाणु को न शिप्रा तक पहुंचने में देर लगी, अब ठीक है, और ना उसे संभाल संभालने में। शिप्रा, शिप्रा संभालो अपने आप को, अब तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हें इस मशीनी डायनासोरस से बचाने आ गया हूँ। कहाँ है डायनासोरस? किस डायनासोरस से बचाने आ गए हो तुम मुझे? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है परमाणु? ओह, परमाणु के मस्तिष्क को तेज झटका लगा। ओ, ये मुझे क्या हो गया था? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मैं कुछ पलों के लिए सो गया था? मैं तो यहाँ तुम्हें बचाने आया था। तुम मुझे यहाँ बचाने पहुँचे हो परमाणु, लेकिन तुम मुझे बचा नहीं पाओगे, क्योंकि तुम्हारी और विनय की वजह से मेरी जो बेइज्जती हुई है उसके रहते मैं जीना नहीं चाहती। मेरी और इंस्पेक्टर विनय की वजह से तुम्हारी बेइज्जती कैसे हुई? मैं कुछ समझा नहीं। प्लीज़ अपना दिमाग ठंडा करो और मुझे समझाओ क्या हुआ था। शिप्रा ने समझाया तो कई धमाके एक साथ हुए परमाणु के मस्तिष्क में। तुम गलत नहीं हो शिप्रा, बल्कि वे सभी गलत हो जो इंस्पेक्टर विनय की न्यूज़ को गलत बता रहे हैं। मैं ये बात लिख कर दे सकता हूँ कि मैंने न सिर्फ आसमान से गिरते स्काई लैब के टुकड़े से दिल्ली को बचाया, बल्कि उसकी वजह से दिल्ली के वातावरण में फैलने वाले रेडिएशन को भी देखा है। अब मुझे भी तुम्हारी बात पर यकीन हो चला परमाणु, तुमने स्काई लैब के उस टुकड़े को दिल्ली टुकड़े से दिल्ली को ज़रूर बचाया होगा, ठीक उसी तरह जिस तरह तुमने मुझे अभी किसी मशीनी डायनासोर से बचाया। मतलब अगर अपनी आंखों के साथ साथ अपने दिमाग के खिड़की दरवाज़ों को खोलकर देखोगे तो तुम बड़े आराम से देख सकोगे कि ना तो यहाँ कोई मशीन है और ना कोई डायनासोरस। इंस्पेक्टर विनय की तरह तुम भी झूठ बोल रहे हो। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने अपनी आंखों से इस इमारत को एक बड़े मशीनी डायनासोरस में बदलते और उसे तुम्हें निकलते देखा था। आखिर चक्कर क्या है ये सब? बहुत सोचने पर भी जब परमाणु की समझ में कुछ नहीं आया तो चक्कर क्या है मुझे पता करना होगा, लेकिन उससे पहले मुझे शिप्रा को आत्महत्या न करने के लिए मनाना होगा। देखो शिप्रा, जो हुआ उसे मैं कहीं ना कहीं उसमें कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ ज़रूर है। मैं जल्दी इस गड़बड़ का पता लगा लूँगा, इसलिए प्लीज़ आत्महत्या का विचार त्याग दो। परमाणु के बहुत समझाने पर आखिर शिप्रा मानी गई। अब परमाणु को तलाश करने थे कुछ रहस्यमयी सवालों के जवाब, और इन सवालों का जवाब पाने का सबसे अच्छा तरीका है प्रबोध से मिलना। जिन घटनाओं के बारे में तुमने मुझे अभी अभी बताया, ऐसी कोई घटना दिल्ली में नहीं घटी, और ना ही मेरे रिकॉर्ड के मुताबिक पिछले दिनों तुमने किसी स्काई लैब के टुकड़े से दिल्ली को बचाया, और ना तुम किसी मशीनी डायनासोर डायनासोर से भिड़े हो। कमाल है, ऐसा कुछ नहीं हुआ।
क्या मैं होश में नहीं हूँ? क्या मेरा दिमाग हिल गया? या मैं पागल हो गया हूँ? सॉरी, पहले वाले प्रश्नों की तरह ही तुम्हारे इस प्रश्न का भी मेरे पास कोई जवाब नहीं है, कहकर प्रबोध चुप हो गया। अब परमाणु भी वहाँ नहीं रुका। प्रबोध से मिलकर एक बात तो साफ हो गई कि ना तो मैंने स्काई लैब के टुकड़े से दिल्ली को बचाया और न शिप्रा को बचाने के लिए डायनासोरस को परास्त किया। लेकिन फिर मुझे ऐसा लगा क्यों? कहीं ऐसा तो नहीं काम के बोझ और रात रात के जगने से मेरे मस्तिष्क पर असर डाला हो। हो सकता है ऐसा हो, हो सकता है ऐसा हो सकता है। मुझे थोड़ा रिलीफ चाहिए और उसके लिए मुझे शीना के पास जाना होगा, क्योंकि उसका प्यार भरा स्पर्श और मीठे मीठे बोल मेरे दिलो दिमाग पर ताजगी की बरसात कर देंगे। परमाणु, कितने दिनों बाद मिले हो तुम? इतने दिनों दूर कैसे रह लेते हो तुम? झूठ, अपने दिल में झांक कर देखो और बताओ, क्या मैं हर समय उसमें नहीं रहता? बातें बनाना खूब जानते हो। जाओ, मैं तुमसे नहीं बोलती। अच्छा है, मोहब्बत करने वालों को बातें करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। उनकी आंखें जो बातें करना जानती हैं। प्रेम के उन क्षणों में अचानक विघ्न पड़ गया। ओ, धरती हिल रही है, लगता है भूकंप आया है। एक मिनट शीना, तुम यहाँ ठहरना, मैं देखता हूँ कहीं भूकंप ने बाहर कोई तबाही ना मचाई हो। परमाणु तेजी से बाहर लपका। बाहर जो मंजर परमाणु की आंखों के सामने था उसने परमाणु को दहला कर रख दिया। उह, भूकंप ने तो भयानक तबाही मचा दी है। इमारतें लाश के पत्तों की तरह भरभरा कर गिर रही हैं। ज़मीन दो भागों में फट गई है। मुझे इस तबाही में फंसे लोगों को बचाना होगा। उफ, ऐसा भयानक मंजर मैंने आज तक नहीं देखा। ऐसी पिसती हुई इंसानियत का नज़ारा मैंने आज तक नहीं किया। बचाओ! उफ, शुक्र है मैं अधिकतर लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने में सफल हो गया। ओह, उस तरफ से ये चीखें कैसी? आई, बचाओ! आ, आई, आ! ओह, लोगों पर दहकता लावा बरस रहा है। आ! उस चिमनी की वजह से जो वहाँ मौजूद भट्टी के ऊपर मौजूद है। भूकंप की वजह से उस चिमनी से ताप की जगह खौलता हुआ लावा निकल कर लोगों पर बरसने लगा है। उसे रोकना होगा, वरना दिल्ली पर दहकते हुए लावे की बारिश होने लगेगी। और उसे रोकने का सबसे अच्छा उपाय यह है कि मैं अपनी परमाणु किरणों से एक बड़ा डाट बनाकर उसे चिमनी में इस तरह फंसा दूं कि चिमनी से हवा भी बाहर ना निकल सके। अब ठीक है, मैंने लोगों को भट्टी की मुसीबत से बचा लिया। हेलो हेलो पुलिस हेडक्वार्टर, मैं टाटा स्टील फैक्ट्री के सामने से बोल रहा हूँ। यहाँ परमाणु ने बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी है। उसने पागलों जैसी हरकत करके टाटा स्टील की भट्टी की चिमनी को बंद कर दिया है। चिमनी में तेज़ी से गैस बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से वो कभी भी फटकर इस सारे इलाके पर लावे की बारिश कर सकती है। तुरंत ही पुलिस और फायर ब्रिगेड भेजिए। परमाणु, ये क्या किया तुमने? हटो पीछे। बड़ा ओह, शीना के द्वारा किए गए उस मानसिक धमाके ने पहले परमाणु को चिमनी से पीछे हटाया और फिर चिमनी के बंद मुहाने के परखच्चे उड़ा दिए। बड़ा और ऐसा करके शीना ने वहाँ लावे की बारिश को होने से बचा लिया, क्योंकि जो गैस चिमनी के बंद होने की वजह से चिमनी को फोड़ने को उतारू थी, वह आज़ाद हो चुकी थी।
स्तब्ध परमाणु के खुले मुंह से निकले थे वे आश्चर्य से डूबे शब्द। ये ये सब क्या है शीना? तुम्हारा पागलपन जो दिल्ली के उस हिस्से पर आग की बारिश कर देता। तुम जिसे मेरा पागलपन कह रही हो शीना, वह असल में शहर के इस हिस्से को बचाने की मेरी कोशिश थी। अगर मैं ऐसा ना करता तो पहले से ही एक भयानक भूकंप से पीड़ित और ध्वस्त इमारतों में फंसे लोगों को इस चिमनी से निकलने वाले लावे का कहर और झेलना पड़ता। तो शहर के इस हिस्से के लोग भूकंप से पीड़ित हैं। ज़रा घुमाओ तो अपनी नज़रें और बताओ तो कौन भूकंप से पीड़ित है, किन ध्वस्त इमारतों में लोग फंसे हुए हैं। अरे ये मैं क्या देख रहा हूँ, कहीं भूकंप का कोई नामो निशान नहीं, कहीं कोई इमारत ध्वस्त नहीं हुई है। सब कुछ सामान्य कैसे हो गया? ये सब कुछ पहले से ही सामान्य था परमाणु। हाँ, एक चीज़ सामान्य नहीं है और वो चीज़ है तुम्हारा दिमाग। शीना, मैं सही कह रही हूँ परमाणु। अगर सच में तुम्हें ऐसा कुछ लग रहा था तो तुम्हें अपने आप को किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। शायद तुम ठीक कह रही हो शीना। मस्तिष्क में मची उथल पुथल ने परमाणु को वहाँ रुकने नहीं दिया। मेरे साथ कहीं कुछ गड़बड़ हो रही है, लेकिन क्या? मुझे सचमुच मिलना ही होगा किसी डॉक्टर से। मैंने तुम्हारे मस्तिष्क का हर तरीके से चेकअप किया है, लेकिन मुझे कहीं कोई गड़बड़ नहीं दिखाई दी है। तुम पूरी तरह फिट हो परमाणु। अगर ऐसा है तो मैं बार बार ऐसा क्यों देख रहा हूँ जो होता नहीं है, जबकि मेरी नज़रों में हो रहा होता है? ये इंसानी दिमाग की फितरत है जो कई बार ऐसा कुछ करने की सोच लेता है जिसे वास्तविक जीवन में कर पाना काफ़ी मुश्किल है, या उसे इंसान वास्तविक जीवन में कर ही नहीं सकता, लेकिन वह उसे कल्पनाओं में बखूबी कर सकता है। ठीक वैसे ही तुम्हारे साथ हुआ है। तुम्हारे मस्तिष्क में घुमड़ती कुछ घटनाओं को तुमने कल्पनाओं में अंजाम दिया, लेकिन तुमने समझा कि वह सब वास्तविक है, इसलिए तुम वास्तव में भी उस घटना में इन्वॉल्व हो गए और तुमने वैसा कुछ कर दिया जो तुम्हें नहीं करना चाहिए। और ये सब किसी बीमारी के नहीं, बल्कि मस्तिष्क की थकावट के लक्षण हैं, और इसका सिर्फ एक ही इलाज है, आराम। कुछ दिन आराम करो, सब ठीक हो जाएगा। Okay? Okay doctor, thank you. अगर आराम ही मेरी समस्या का हल है तो मुझे फ़िलहाल सब कुछ भूलकर आराम ही करना चाहिए। इससे शहर के अपराधों पर थोड़ा असर तो पड़ेगा, लेकिन ऐसा करना मजबूरी है, क्योंकि दिल्ली में अपराधों का दुश्मन परमाणु तभी तक कायम है जब तक उसका दिलो दिमाग ठीक ठाक है। अपने घर में पहुंचकर विनय ने जैसे ही अपने चेहरे से परमाणु वाला नकाब उतारा, वैसे ही, अरे ये क्या? बेड से एकाएक निकली कई यांत्रिक भुजाओं ने मुझे जकड़ लिया है। उफ, ये भुजाएं तो किसी मशीनी ऑक्टोपस की भुजाएं हैं और इन भुजाओं ने मेरे शरीर को तेज़ी से भींचना शुरू कर दिया है। मुझे इनसे छूटना होगा। ओह, उफ, छूटने की कोशिश में तो मैं और भी ज़्यादा उलझता जा रहा हूँ। बेल्ट के स्विचों तक मेरा हाथ पहुँच नहीं रहा। मुझे तुरंत ही ट्रांसमिट बोलकर इनसे छूटना होगा। उफ, ट्रांसमिट बोलने के लिए विनय का मुंह खुला तो सही, लेकिन उससे आवाज़ न निकल पाई, क्योंकि गले से लिपटे उस यांत्रिक भुजा ने विनय की आवाज़ को उसके गले में ही घोंट दिया था। अब जल बिन मछली की तरह छटपटा रहा था विनय। भड़ाक! विनय! जिसे देखकर उस ममता के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा जो अभी अभी वहां पहुंची थी। विनय, ये क्या हो रहा है तुम्हें? ऐसा क्यों कर रहे हो तुम? विनय रुको, सुनो। ममता चीखे जा रही थी, लेकिन विनय को सुनने की सुध कहाँ थी। वह तो अपनी जान बचाने में जुटा हुआ था।
लेकिन क्या सच में विनय की जान जा रही थी? ट्यूं ट्यूं। उफ, विनय तो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है। वह तो पागलों की तरह हाथ पांव पटके ही जा रहा है। उसे होश में लाने के लिए मुझे ही कुछ करना होगा। ओह, ममता के हाथ में मौजूद सेलुलर ने बचकर एक पल के लिए ममता का ध्यान अपनी तरफ खींचा, लेकिन तुरंत ही वह फ़ोन से अपना ध्यान हटाकर विनय की तरफ पलटी। अब मैं विनय को होश में लाती हूँ। अरे, ये तो अब बिल्कुल सामान्य है। हाँ ममता, अब मैं बिल्कुल सामान्य हूँ। लेकिन अगर मुझे जकड़ने वाला वह यांत्रिक ऑक्टोपस मुझे छोड़कर एक एक गायब ना हो गया होता तो शायद तुम मुझे सामान्य नहीं लाश के रूप में देख रही होती। यांत्रिक ऑक्टोपस? तुम्हें किसी यांत्रिक ऑक्टोपस ने जकड़ा हुआ था? कहीं उस यांत्रिक ऑक्टोपस की एक भुजा तुम्हारे गले में लिपटी बेड की चादर तो नहीं? मतलब? मतलब ये महोदय कि आप किसी यांत्रिक ऑक्टोपस की भुजाओं में नहीं बल्कि बेड की इस चादर में फंसे झटपटा रहे थे। और ये सब मैंने अपनी आंखों से देखा है, क्योंकि मैं यहाँ काफ़ी देर की आई हुई हूँ। इस बीच मेरा ध्यान सिर्फ एक पल के लिए अपने सेलुलर फ़ोन की तरफ गया था। फिर मैंने पलट कर देखा तो तुम एकदम सामान्य थे, और ऐसा तुम क्यों कर रहे थे ये पता नहीं। यानी मैं चादर को यांत्रिक ऑक्टोपस की भुजाएं समझ रहा था। बिल्कुल, खैर छोड़ो इस बात को और फटाफट अपने परमाणु की इस ड्रेस को हैंडसम विनय के लिबास में छुपाओ और मुझे रेलवे स्टेशन छोड़ने चलो। मुझे ऑफिस के काम से चंडीगढ़ जाना है। तुम मुझे स्टेशन छोड़कर मेरी कार वापस लाओगे, इसलिए मैं तुम्हें साथ ले जाने आई थी। परमाणु और विनय एक ही आदमी, ये बात ममता जानती है। कुछ ही मिनटों में परमाणु विनय के रूप में ममता पाठक के साथ था, लेकिन उसका मस्तिष्क अभी भी शांत नहीं था। अभी घर में तुमने जो देखा उससे क्या तुम्हें यह नहीं लगता कि मैं पागल हूँ? बेकार की बातें मत करो विनय, थोड़े से डिप्रेशन को इतनी गंभीरता से मत लो, तुम्हें कुछ नहीं हुआ है। तुम्हें जो पागल कह रहा है वो खुद पागल है। आओ, ट्रेन के पहुंचने में अभी थोड़ी देर है, आओ तब तक प्लेटफॉर्म पर चलकर बातें करते हैं। प्लेटफॉर्म पर वापस लौटकर मैं तुम्हें ओशो के एक शिष्य के पास ले चलूँगी। वह ध्यान प्रयोगों का मास्टर है। वह तुम्हें डिप्रेशन को दूर करने और विचारों को काबू करने का कोई ना कोई उपाय ज़रूर बता देगा। तभी ट्रेन की विसल गूंज उठी। मेरी ट्रेन आ रही है विनय, अब तुम जाओ। ओके ममता। विनय जाने के लिए पलटा और इसी के साथ स्तब्ध रह गया। ओ नो, चंडीगढ़ जाने वाली वह शताब्दी एक्सप्रेस इस प्लेटफॉर्म के ट्रैक पर नहीं आ रही। वह तो तेरह नंबर के उस प्लेटफॉर्म के ट्रैक पर आ रही है जिस पर पहले से ही एक सवारी भरी ट्रेन खड़ी हुई है। ना धड़धड़ाती हुई आती शताब्दी एक्सप्रेस के ड्राइवर को उसका ध्यान है और ना किसी और को। इसका मतलब एक भीषण दुर्घटना घटने वाली है। टॉयलेट, जेंट्स, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। परमाणु ऐसा नहीं होने देगा। ट्रेन के ड्राइवरों को चेतावनी देकर चेताने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि समय बहुत कम है। ब्रेक लगाकर भी ट्रेन को तेरह नंबर के प्लेटफॉर्म पर खड़ी ट्रेन से टकराने से नहीं रोक सकते। ट्रेन को रोकने के लिए मुझे ही कुछ करना होगा। शताब्दी एक्सप्रेस को रोकने की परमाणु की वह कोशिश एक झटके के साथ ही विफल हो गई। उफ! इसी के साथ परमाणु के चेहरे पर चिंता की सैकड़ों रेखाएं कत्थक करने लगी। ट्रेन की तेज़ गति ने बता दिया है कि उसे इस तरह रोकने की कोशिश करना बेकार है। मुझे उसे रोकने के लिए कुछ और ही सोचना होगा।
और वो भी बहुत ही कम समय में, क्योंकि अब शताब्दी एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर तेरह पर खड़ी ट्रेन तक कुछ ही पलों में पहुँच जाएगी। लेकिन इतने कम समय में ट्रेन को रोकने के लिए क्या किया जा सकता है? एक काम है जो किया जा सकता है, और वो काम है शताब्दी शताब्दी एक्सप्रेस के ट्रैक को बदलकर उसे प्लेटफॉर्म नंबर तेरह के ट्रैक की जगह प्लेटफॉर्म नंबर दस के ट्रैक पर पहुंचाना। और चूँकि अब Shatabdi express track changer zone से आगे निकल गई है, इसलिए अब इस शताब्दी एक्सप्रेस को उसके ट्रैक से, ट्रैक के दूसरे ट्रैक पर ले जाने का यही एक रास्ता है। समय कम था और इतने समय में ही परमाणु ने ट्रेन के आगे के ट्रैक को उखाड़ कर दूसरे ट्रैक पर रखा और परमाणु छल्लों को गर्मी, परमाणु छल्लों की गर्मी से पलक झपकते उसे दूसरे ट्रैक पर फिक्स कर दिया। शताब्दी एक्सप्रेस का ट्रैक चेंज हो गया। याहू! शताब्दी एक्सप्रेस के जिस ट्रैक को बदलकर परमाणु खुशी से उछल रहा था, वह ट्रैक हज़ारों लोगों के भय का कारण बन गया था, क्योंकि वह ट्रैक एक बड़ी दुर्घटना का कारण बनने जा रहा था। उफ, ये परमाणु ने क्या बेवकूफ़ी की। शताब्दी एक्सप्रेस को दस नंबर के ट्रैक पर, ट्रैक से बदलकर उस तेरह नंबर के ट्रैक पर पहुंचा दिया, जहाँ पहले से ही एक ट्रेन खड़ी हुई है। अब क्या एक बड़ी दुर्घटना हो जाएगी? शायद नहीं, क्योंकि शताब्दी एक्सप्रेस का चालक दल सक्रिय हो उठा था। पावर ब्रेकों का इस्तेमाल करो, जल्दी! चालक दल की उस सक्रियता का परिणाम तुरंत सामने आया। एक भीषण दुर्घटना साधारण टक्कर में बदल गई। लेकिन उस टक्कर, लेकिन वह टक्कर परमाणु के मस्तिष्क में किसी बड़े धमाके की तरह गूंजी। ओह, इस टक्कर ने शताब्दी एक्सप्रेस पर जो ज़्यादा असर नहीं डाला, लेकिन उसमें लगे सैटेलाइट फ़ोन सिस्टम को नष्ट कर दिया। ओह, ये मुझे एकाएक क्या हो गया था? और ये दोनों ट्रेनों की टक्कर कैसे हो गई? तुम्हारे हिसाब से तो इस टक्कर को भीषण दुर्घटना का रूप ले लेना चाहिए था, क्योंकि यही तो चाहते थे तुम। क्या मतलब? अपने द्वारा चेंज किए गए शताब्दी एक्सप्रेस के ट्रैक पर एक नज़र डालोगे तो सारा मतलब अपने आप समझ जाओगे। ओह नो, ये ये सब मैंने किया? हाँ, ये सब तुमने ही किया है परमाणु, और ऐसा करके तुमने साबित कर दिया कि सारी दुनिया ठीक कहती है कि परमाणु पागल है। परमाणु को समझ पाता उससे पहले ही वह पुलिस वालों के मजबूत शिकंजों में कैद था। उसकी अद्भुत अनोखी बेल्ट उसके शरीर से अलग हो चुकी थी और परमाणु थमा था पागल खाने वालों के हाथों में। जल्दी। नहीं नहीं, मैं पागल नहीं, मैं पागल नहीं। हा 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 हा। चीखो और तेज चीखो परमाणु, लेकिन तुम इस सच्चाई को नहीं झुठला सकते कि तुम पागल नहीं हो। तुम पागल हो परमाणु, और तुम्हारे पागल होने में कोई संदेह नहीं है, क्योंकि तुम्हें पागल बनाने वाला हूँ मैं। मैं यानी अपने बेमिसाल दिमाग से फूल प्रूफ योजना बनाने वाला अपराध जगत का हेडमास्टर, प्रिंसिपल। और मैंने तुझे पागल किया है उन माइक्रोवेव तरंगों की मदद से जो दिल्ली के विभिन्न इलाके में लगे मोबाइल टावरों की वजह से पूरे शहर में फैली हुई हैं।
और तुझे पागल करने के पीछे मेरा एक ही मकसद है, तुझे अपने रास्ते से हटाना, ताकि मैं शहर पर जैसे चाहूँ वैसे राज कर सकूँ। और अब तेरे बाद ऐसा होगा भी। माइक्रोवेव रूपी मेरे नए हथियार की बदौलत जल्दी दिल्ली में मौजूद देश के सभी महत्वपूर्ण व्यक्ति मेरे आगे घुटने टेके नजर आएंगे। तुझे अपनी आंखों से पागल हुआ देखकर मेरे दिल को बहुत तसल्ली मिली है। अब चलता हूँ, तुझे ये पागल खाना हमेशा के लिए मुबारक हो। तेरी किस्मत में यही लिखा था। ओह नहीं, मेरी किस्मत में तो ये पागल खाना नहीं लिखा प्रिंसिपल। हाँ, तेरी किस्मत में काला पानी जेल की कोठरी ज़रूर लिखी है। तो तुम पागल नहीं परमाणु? बिल्कुल नहीं। यहाँ तो मैं इसलिए मौजूद था क्योंकि तुम्हें सामने लाने की मुझे इस रास्ते से हल्की सी उम्मीद थी। और जानते हो प्रिंसिपल, ये रास्ता मैंने क्यों अख्तियार किया? क्योंकि मेरे साथ घटी पिछली सभी घटनाओं का विश्लेषण करके मैं इस निष्कर्ष पर पहुंचा था कि मेरे दिमाग के साथ जो हो रहा है उसमें कहीं ना कहीं माइक्रोवेव्स का हाथ है। क्योंकि मैंने हर घटना के ठीक बाद ये नोट किया था कि मेरे पास ही कहीं कोई मोबाइल फ़ोन मौजूद था और जैसे ही वह मोबाइल फ़ोन ऑन हुआ वैसे ही मेरा मस्तिष्क एक झटके से सामान्य हो गया। बस ये नोट करते ही मुझे लगा कि कोई मुझसे खेल रहा है, कोई चाहता है कि परमाणु पागल हो जाए, लेकिन कौन और क्यों? इन सवालों के जवाब मेरी समझ में नहीं आ रहे थे। तब मेरे दिमाग में उन सवालों का जवाब पाने की यह योजना पनपी कि क्यों ना मैं पागल हो जाऊं। और इस तरह मैं पागल हो गया। और मुझे इस बात की खुशी है कि अपने आप को पागल घोषित करके मैंने तुम्हारे रूप में अपने सवालों का जवाब पा लिया। थाड़! आह, ये जवाब तुझे बहुत महंगा पड़ेगा परमाणु। मेरे पास ये यंत्र अभी भी मौजूद है जिसकी माइक्रोवेव तरंगें तेरे दिमाग को चक्कर घिन्नी की तरह नचाती आई हैं। ये काम वे तरंगें अभी भी बखूबी कर सकती हैं। ओह, तेरी हालत बता रही है कि इस यंत्र की तरंगों ने अपना काम कर दिया। हेलो हेलो, तेरे यंत्र की तरंगों ने सचमुच अपना काम कर दिया था प्रिंसिपल, लेकिन मेरे हाथ में थमे इस मोबाइल को देखकर तू समझ सकता है कि मैं तुझसे निपटने की पूरी तैयारी किए हुए हूँ। तैयारी तो तेरी अच्छी है परमाणु, लेकिन इस तैयारी के लिए ये जगह अच्छी नहीं है। यहाँ ऐसे बहुत से पागल मौजूद हैं जो मेरे एक ही इशारे पर चीर फाड़ डालेंगे, क्योंकि इस यंत्र की माइक्रोवेव तरंगों की बदौलत ये मेरे गुलाम बन चुके हैं। उफ, ये पागल तो मोबाइल को ही चबा गया। अब मैं उससे प्रिंसिपल के माइक्रोवेव्स के जाल को काट कर उन पागलों से पागलों को अपने से दूर नहीं कर सकता, इसलिए इन्हें दूर करने का भी एक ही उपाय है कि मैं इन पर वार करके इन्हें अपने से दूर उनकी कोठरी में फेंकूं और इस स्विच को दबाकर कोठरी का दरवाज़ा बंद कर दूं। परमाणु अभी पागलों से पूरी तरह निपट भी नहीं पाया था कि उसे सुनाई दिया प्रिंसिपल का वह ठहाका। हा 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 हा। मैं जानता था कि तू पागलों को बेबस कर देगा परमाणु, लेकिन जिस काम के लिए मैंने पागलों को तेरा दुश्मन बनाया था वह हल हो चुका है। उन्होंने तेरे हाथ में मौजूद उस मोबाइल को नष्ट कर दिया जिसकी मदद से तू माइक्रोवेव्स की मार से बच रहा था। और अब जबकि तेरे पास वह मोबाइल नहीं है तो देखता हूँ तो इन तरंगों से कैसे बचता है। उफ, इसकी तरंगें एक बार फिर मेरे मस्तिष्क को झकझोरने को तैयार है।
उफ, माइक्रोवेव्स का उसका व्यवहार निश्चय ही अत्यंत खतरनाक था। अगर मैं उससे नहीं बच जाता तो निश्चय ही मेरी हालत भी उन पागलों जैसी होती। लेकिन ये माइक्रोवेव सिर्फ मुझ पर और उन पागलों पर ही क्यों असर डाल रही है? बाकी पागलों पर उनका असर क्यों नहीं हो रहा? क्या चक्कर है ये? चक्कर परमाणु की समझ में आया तो साए साए करने लगा उसका मस्तिष्क। जिस समय वे पागल कोठरी से बाहर आए तो मैंने प्रिंसिपल को उनके ऊपर कुछ मक्खीनुमा छोटे यंत्र फेंकते हुए देखा था। ये मक्खीनुमा यंत्र असल में वे एंटीना है जो माइक्रोवेव्स को पकड़कर इंसानी शरीर में पहुंचाते हैं। तभी उन पागलों पर प्रिंसिपल द्वारा फेंकी गई माइक्रोवेव्स असर कर रही है। और अगर मेरा सोचना एकदम ठीक है तो उस जैसा ही कोई एंटीना मेरे शरीर के साथ भी चिपका होना चाहिए। और ये मेरे शरीर पर तब पहुंचा हुआ जब मैंने मोबाइल टावर से गिरते एक आदमी को बचाया था। निश्चय वह आदमी प्रिंसिपल द्वारा भेजा गया कोई आदमी था जिसका काम मेरे शरीर तक उस एंटीना को पहुंचाना था। बिल्कुल ऐसा ही हुआ होगा, क्योंकि जब से मैंने उस आदमी को बचाया तब से ही मेरे साथ ये अजीब घटनाएँ घटनी शुरू हो गई। उह, हा हा हा, फंस गया। आखिर तू माइक्रोवेव्स के इस भयानक जाल में फंस ही गया परमाणु। और ये माइक्रोवेव भयानक इसलिए हैं क्योंकि ये सिर्फ इंसान के मस्तिष्क पर ही नहीं, उसके सारे शरीर पर असर डालती हैं, उसे बुरी तरह झकझोर कर रख देती हैं और तब तक झकझोरती रहती हैं जब तक उसके शरीर का एक एक कण बिखर ना जाए। तेरे साथ भी यही होने जा रहा है परमाणु। तू भी कुछ ही देर में कणों में बिखर कर नजर आएगा परमाणु। हा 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 हा। सचमुच मेरा शरीर बुरी तरह से कांप रहा है और ये कपकपी हर क्षण के साथ बढ़ती जा रही है। अगर मैंने इनसे बचने के लिए तुरंत ही कुछ नहीं किया तो मेरे शरीर के कण कण सचमुच बिखर जाएंगे। मुझे अपने शरीर से चिपके उस यंत्र रूपी एंटीना को अपने शरीर से अलग करना होगा, लेकिन कहाँ से अलग करूँ, वह है कहाँ? ऐसी हालत में भी परमाणु ने अपने शरीर के हर अंग को हर अंग को टटोल डाला, लेकिन ना उसके हाथ वह एंटीना लगा और ना सफलता। उफ, वह यंत्रनुमा एंटीना मुझे अपने शरीर पर कहीं नहीं मिला। इसका मतलब वो बहुत ही सूक्ष्म साइज़ का है। लेकिन अगर मुझे खुद को बचाना है तो मुझे उस यांत्रिक एंटीना को ढूंढना होगा, लेकिन कैसे? हा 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 हा। तेरी परेशानी बता रही है परमाणु कि तेरे पास उस समस्या का कोई हल नहीं है। और जब किसी समस्या का हल ना हो तो समझदार आदमी की ये निशानी होती है कि वह अपने आप को मुश्किलों के हवाले कर दे। तू भी ऐसा ही कर और कड़ों में बिखरने को तैयार हो जा। हा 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 हा। प्रिंसिपल की आंखों की वह चमक उस समय चौगुनी होती चली गई जब उसे वह दृश्य नजर आया। हा हा हा, बदल रहा है परमाणु का शरीर कड़ों में बदल रहा है। हा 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 हा। एक पल बाद ही परमाणु कड़ों के ढेर में बदल गया। अब दिल्ली पर सिर्फ और सिर्फ प्रिंसिपल का राज कायम होगा। हा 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 हा। दिल्ली पर तेरा राज कायम होगा ये तो पता नहीं प्रिंसिपल, लेकिन अगर तू चाहे तो इस पागल खाने पर तेरा राज कायम हो सकता है, क्योंकि मैं डॉक्टरों से सिफारिश करूंगा कि यहाँ बंद करके तुझे पागलों का सम्राट घोषित कर दे। प, परमाणु, तू तू जिंदा है? न, नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता।
मैंने अभी अभी तेरे शरीर को अपनी आंखों से कड़ों में बदलते देखा है। बिल्कुल देखा होगा, लेकिन ये ठीक वैसे ही इल्यूजन था जैसे तुमने मुझे अपनी माइक्रोवेव से दिखाया, और ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि अपनी माइक्रोवेव्स के जाल में तुम खुद ही फंस गए। उस सूक्ष्म यांत्रिक एंटीना की वजह से जिसे मैंने अपने शरीर से निकालकर तुम्हारे शरीर से चिपका दिया था। धड़ाक! तुमने ऐसा किया, लेकिन कैसे? आह! यह बड़ी गहरी और राज की बात है प्रिंसिपल, इसे तुम नहीं समझ सकोगे। तुम सिर्फ इतना समझो कि अपने दिमाग और अपनी योजनाओं के बल पर आज तक कानून से खिलवाड़ करता है जुर्म की दुनिया का प्रिंसिपल। आज के बाद अपना जीवन कानून की रहनुमाई में गुजारेगा। भयंकर रूप से कांपते हुए जब मैंने अपने शरीर पर उस सूक्ष्म यांत्रिक एंटीना को नहीं ढूंढ पाया तो मुझे ख्याल आया कि प्रोबोट इस काम में मेरी मदद कर सकता है। मैंने अपने हिलते मस्तिष्क को तुरंत ही संभाला और प्रोबोट को आदेश दिया कि वह मेरे शरीर पर मौजूद उस यंत्र को ढूंढे। मेरे शरीर को स्कैन करके प्रोबोट ने इस काम को तुरंत कर दिया। उसने मुझे बताया कि वह सूक्ष्म यंत्र मेरे बाएं कंधे पर मौजूद है। बस इतना पता चलते ही मैंने उस यंत्र को सावधानी से अपने शरीर से अलग किया और उसे प्रिंसिपल के शरीर से चिपका दिया। अपनी जीत के घमंड में चूर प्रिंसिपल ये सब न देख सका और मेरे शिकंजे में फंस गया। अब मैं अस्पताल के डॉक्टरों से अपनी बेड लेकर इसे यहाँ भर्ती करवाने का इंतज़ाम करता हूँ। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं परमाणु सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक डेथ डॉट कॉम में। तब तक के लिए धन्यवाद।